हेलो गाइस, मैं हूं Sanjiv Pandey और आप देख रहे हैं EDUMantra. आज हम ये बात करने वाले हैं कि how to fall in love with physics. जी हाँ, तो मतलब ये जो सब्जेक्ट है काफ़ी लोगों के लिए नाइटमेयर बन जाता है, ठीक है, एक बुरे सपने की तरह बन जाता है। लेकिन हम इसको किस तरीके से पढ़ें, किस तरीके से इसे डील करें कि ये जो है हमारे हमारा साथी बन जाए, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बात है। अभी जो बच्चा शायद नाइन्थ में है या टेंथ में है, स्पेशली this is for जो इलेवेंथ में आए हुए हैं, तो आपको अभी इस बात का रियलाइजेशन शायद ना हो, लेकिन जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ेगा, because चाहे आप मैथ्स के स्टूडेंट हो, चाहे आप बायोलॉजी के स्टूडेंट्स हो, ठीक है, आप सभी को इस सब्जेक्ट को पार करना है, ठीक है। तो बहुत ज़रूरी हो जाती है इस बात को समझना कि भाई कैसे आगे जाके दिक्कत दे सकता है, ठीक है, और उसका हम सोल्यूशन की बेसिकली हम बात करेंगे यहाँ पर। तो स्टार्ट करते हैं गाइज यहाँ पर। यस, अब इसमें सबसे पहले आपको अपनी कैटेगरी समझनी पड़ेगी, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ कि जो बच्चे टेंथ से इलेवेंथ में आते हैं कौन सी कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं बेसिकली। देखो, आफ्टर टेंथ जब आप अभी इलेवेंथ में आए हो तो इसमें देखो दो टाइप के लर्नर्स होते हैं, प्रो लर्नर और एनुअल लर्नर। अब ये प्रो लर्नर कौन से होते हैं सर? तो ये वो होते हैं जो अर्ली स्टार्ट करते हैं, मतलब जैसे कि इन्होंने सेवेंथ या एट्थ या नाइन्थ या टेंथ से, ठीक है, ये लोगों ने शुरू कर दिया था इलेवेंथ ट्वेल्थ का पढ़ना, ठीक है। हाँ, ऐसे बच्चे होते हैं। तो ऐसे वाले बच्चे, अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये कोचिंग वाले ही बच्चे होते हैं कि हाँ कोचिंग लगाएं तो ही ऐसा करते हैं। काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं जो खुद से, ठीक है, पहले से ही थोड़ा एडवांस तैयारी करते हैं, तो ये प्रो लर्नर हो गए, ओके। और दूसरी तरफ एनुअल लर्नर वो है जो करंट ईयर का जो सिलेबस होता है, जैसे टेंथ में है तो टेंथ का पढ़ेंगे प्रॉपर तरीके से, ठीक है, तो वो हो गए। अब इसमें भी दो कैटेगरी हो गई, एक वो जिनको PHYSICS फीलिया है, दूसरे वो जो जिनको PHYSICS फोबिया है। PHYSICS फीलिया यानी क्या होता है, यानी जिनके लिए PHYSICS आसान होता है, जिनको PHYSICS ईजी लगता है। बेसिकली ये वो बच्चे होते हैं जिनको मैथ्स भी ईजी लगता है, ठीक है। और दूसरा है PHYSICS फोबिया, जिनको भाई PHYSICS मतलब एकदम भागेंगे वहां से, ठीक है। तो मेरे हिसाब से काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं, लाइक मैं कह सकता हूँ कि अबाउट सिक्सटी परसेंट बच्चे ऐसे होते हैं या उससे भी थोड़े ज़्यादा, जो जिनको PHYSICS पसंद नहीं होता, ठीक है। और गाइज आपको अगर PHYSICS फीलिया है, यानी कि अब तक PHYSICS से प्यार है, इसका ये मतलब नहीं कि आगे आपको मुश्किल नहीं आएगी, या प्रो लर्नर्स में से भी कुछ कैटेगरी ऐसी होगी जिनको PHYSICS मुश्किल हो सकता है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि प्रो लर्नर में मोस्टली जो है यहाँ पर इनके लिए ग्रीन सिग्नल है, क्योंकि भाई ज़्यादातर ये लोगों ने पहले से ही झेल लिया होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर भी थोड़ा डिफिकल्टी आ सकता है और यहाँ पर तो आएगा, ओके, तो अब देखते हैं कि जो कैटेगरीज हैं, अब ये यहाँ पर हम क्या मतलब इससे समझें। तो यहाँ पर दे बेसिकली do, जिनको भी PHYSICS डिफिकल्ट हो जाता है वो क्या होता है ना, they basically do some mistakes, कुछ ऐसी मिस्टेक्स कर जाते हैं जिसकी वजह से ट्वेल्थ में आगे एंट्रेंस जेई नीट या जो भी एंट्रेंस एग्जाम से आगे की आगे की आपकी स्टडीज़ है उन सब में आपको PHYSICS डिफिकल्ट जाता है या कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें मिसिंग हो जाती है। तो आ, मैं आपको बताऊंगा, मेरे बारे में बताऊंगा, मैं कहाँ पर क्या कैसे चेंजेस आए, ठीक है, वो सब चीज़ें हम बात करेंगे। बट आप अपने आप को समझ लो कि आप किसी भी कैटेगरी में हो, ऐसा नहीं है कि आपको चीज़ें समझनी नहीं होगी। जो PHYSICS का आइडिया है, कंसेप्ट है, ये सभी को समझना ज़रूरी है ताकि उसको अच्छे तरीके से हम सब, मतलब अंडरस्टैंड कर सकें, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक बात बताई मैंने, do not underestimate physics, be an early starter, ठीक है। मतलब अभी जो मैं जब ये वीडियो बना रहा हूँ तो आ, ये ऐसा समय है जब आप जो है जैसे टेंथ से अभी इलेवेंथ में आए हो, ठीक है, अभी शुरू भी नहीं हुआ जब हम मैं बना रहा हूँ एग्जैक्टली। तो आ, ऐसे में हम ये सोचते हैं कि यार ठीक है ना, स्कूल जब शुरू होगा, जब हम स्टार्ट करेंगे इलेवेंथ, उस वक्त हम पढ़ना शुरू कर देंगे। बट दिक्कत आती है वहीं पर, मतलब ये जो आपका पॉलिसी है ना, ये अब तक चलता आया है, टेंथ तक चलता आया है, बट अब जो है ये डिफिकल्टी कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात को समझना है कि अगर आपको PHYSICS में कोई भी ग्रेड नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ कोई भी बच्चा हो, अगर आपको PHYSICS में थोड़ा सा एडवांस लर्नर बनना है, मतलब अपने से चीज़ें जो है एनालाइज कर लें, अपने से मज़ा आ जाए, अपने से समझ लें, ऐसा वाला बनना है, तो आपको कुछ बातों का ख्याल रखना पड़ेगा जो हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। अर्ली स्टार्ट तो करना पड़ेगा, ठीक है। अभी से क्या क्या कर सकते हैं sir? Brush up all your class nine tenth concept in rapid fire. देखो एट तक भी था थोड़ा बहुत, लेकिन अगर आपने नाइन टेंथ का जो कंसेप्ट है, ठीक है, आ, अगर वो PHYSICS की अगर बात करें, वो अगर आपने रैपिड फायर में फटाफट, अभी आप ऑब्वियसली देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, अगर आपने वो समझ लिया तो अच्छी बात है। और क्या कर सकते हैं sir, learn all trigonometric and algebraic formula जो आपने नाइन टेंथ में पढ़े थे वो अच्छे से पढ़ लो। उसके बाद क्या कर सकते हैं सर, आ, यहाँ पर ये बेसिक मैथ्स टूल के बारे में मैं बता दूं। इसके लिए गाइज ना मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, या आप चेक करोगे यूट्यूब पे तो आपको कई सारे वीडियोस मिल सकते हैं, ठीक है। बेसिक PHYSICS, ठीक है, जिसमें एक्चुअली आपको ये बात समझनी होगी कि PHYSICS अगर आपको स्ट्रांग बनाना है, इसका कोर बनाना है, तो आपको मैथ्स जो है वो अच्छे से आना चाहिए। अच्छे से का मतलब ये होता है कि उसके जो फंडामेंटल्स है, उसके जो फॉर्मूलाज हैं, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ लिखे हैं देखो ट्रिग्नोमेट्री, ठीक है, जो फॉर्मूला आपने टेंथ तक पढ़े उससे थोड़े एडवांस होंगे, वो सब जो है मैंने उस वीडियो में डाला है। बेसिक PHYSICS आप डालोगे ना तो आपको वो मिल जाएगा, ठीक है।
चार घंटे की एक वीडियो है, या फिर आप अलग अलग टॉपिक के चार घंटे वाले वीडियो में तो सब कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है, मतलब आपको प्रो लर्नर के हिसाब से हो जाओगे, ठीक है। लेकिन आपको अलग अलग भी करना है तो भी आप बेसिक PHYSICS डालोगे तो आपको ब्रोकन मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें ट्रिग्नोमेट्री के सारे advance, basic plus advance formulas, logarithm, calculus जिसमें डेरिवेटिव, इंटीग्रेशन, वेक्टर्स, ग्राफ, ठीक है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर कवर हो जाएंगी। इवन जो राउंडिंग ऑफ, सिग्निफिकेंट फिगर, वो सब चीज़ें वहाँ पर कवर हो जाएंगी, ठीक है। और ये स्पेशली अगर अच्छा आपको कमांड बनाना है तो आपको ये मैथ की टूल्स जो है वो कर लेनी होंगी चैप्टर शुरू करने से पहले। और सर थोड़ी सी वार्निंग है किसके लिए, नॉन मैथ्स, यानी जो बायोलॉजी लिए हैं या कोई और सब्जेक्ट लेकिन मैथ्स नहीं लिया, फिर भी आपको PHYSICS तो है, PHYSICS से डील करना है, तो आपको ज़रूरी होगा कि आपको ये मैथ की टूल जो है अच्छे से प्रैक्टिस या ध्यान रखनी पड़ेगी। इसका जो भी फॉर्मूलाज का चार्ट वार्ट होगा ना, वो आप बना लेना और उसको अपने दीवार पे, बेडरूम के जहाँ भी आप ज़्यादा रहते हो, स्टडी टेबल की दीवार पे, वहाँ पर आप लगा दो, जिससे कि ये जो आ, कुछ टाइम में ये आपके दिमाग में अच्छे से फिट हो जाए, ठीक है। एक बार पढ़ने से नहीं होगा, उसको हमेशा देखते रहना पड़ेगा। ओके, आगे देखते हैं। हाँ, इलेवेंथ, अब देखो यहाँ पर मैं एक बात बता रहा हूँ कि इलेवेंथ PHYSICS जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब आ, हमारी टेंडेंसी ऐसी बनी हुई है, ठीक है, कि हम क्या करते हैं, हमने टेंथ BOARD है, ट्वेल्थ BOARD है, तो इलेवेंथ में हम ध्यान नहीं देंगे, आराम से करेंगे। सबसे बड़ी मिस्टेक यहाँ पर जाती है। अगर आपको PHYSICS से प्यार करना है तो आपको ये बात कभी हल्के में नहीं लेनी है। इलेवेंथ का PHYSICS तो आपको बहुत अच्छे से करना है। मैं तो बोलता हूँ कि ट्वेल्थ से ज़्यादा अगर ध्यान अगर आप इलेवेंथ PHYSICS में लगाओगे, ट्वेल्थ बहुत आसान जाएगा, स्मूथ जाएगा अपने आप से, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखना। But initial four to five chapters जो है वो बहुत क्रूशियल है। इलेवेंथ की हम बात करें तो शुरू के चार से पांच चैप्टर, यूनिट्स, मेजरमेंट हो गया आपका, फिजिकल वर्ल्ड इंट्रोडक्शन, उसके बाद जो काइनेमेटिक्स की शुरुआत है, लॉज ऑफ मोशन है, तो ये अगर आपने अच्छे से अगर मतलब पकड़ बना ली शुरू से ना, तो आपको फिर धीरे धीरे वो बहुत आसान लगेगा। अगर आपने स्टार्टिंग के चैप्टर में अगर मतलब लापरवाही करी ना, तो पूरा माइंडसेट जो है गड़बड़ हो जाएगा। तो आपको बहुत ज़रूरी है अर्ली स्टार्ट करो बेसिक कंसेप्ट के साथ में और इन चैप्टर्स को बनाओ, ठीक है। अब मैं बताऊंगा कैसे कैसे आपको प्रोसीड करना है, ठीक है। कंसेप्ट is must. PHYSICS में आपने मतलब कई टीचर्स बोलते हैं आपको, आपने सुना भी होगा, कंसेप्ट बहुत ज़रूरी है, चाहे न्यूमेरिकल करना हो, डेरिवेशन करना हो। आ, देखो तीन चीज़ें हैं PHYSICS में। कंसेप्ट है जिसको बहुत लोग थ्योरी बोल सकते हैं, बट वो <laughs> कंसेप्ट है। अब उसमें कंसेप्ट में बहुत कुछ आता है, सब कुछ आता है वैसे, बट मैंने इसको स्प्लिट किया है इस कंसेप्ट, डेरिवेशन एंड न्यूमेरिकल्स, ठीक है। कंसेप्ट का क्या करें सर, कैसे करें, तो यहाँ पर आपको जो टेक्स्ट बुक है आपकी, जैसे अगर NCERT फॉलो कर रहे हो तो NCERT प्लस एक अच्छी रेफरेंस बुक, ठीक है। अब ये कई सारी हो सकती है, एस एल अरोरा है, प्रदीप है, ठीक है, एच सी वर्मा लोग रेफर करते हैं। आ, तो वैसे आपको अगर समझो प्रदीप रेफर कर रहे हो, ठीक, काफ़ी बच्चे रेफर करते हैं, तो अगर आप रेफर कर रहे हो तो उसमें बहुत एक्स्ट्रा चीज़ें भी दी होती है, तो टेक्स्ट बुक के हिसाब से थोड़ा सा आप पहले टेक्स्ट बुक पढ़ लो, उस हिसाब से यहाँ पर कुछ नहीं समझ में आ रहा तो यहाँ पर आप आ सकते हो, ठीक है, तो डिटेलिंग आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो ये कंसेप्ट के लिए हो गया। सर डेरिवेशंस कैसे किया जाए? लिख के प्रैक्टिस की जाती है डेरिवेशन को। आपने नाइन्थ में भी डेरिवेशन किए हैं, है ना, टेंथ में भी रेजिस्टेंस सीरीज पैरेलल किया होगा, तो आ, उसको लिख के प्रैक्टिस किया जाता है, ये बात समझ लो। और क्या है सर, ये कंसेप्ट जो है ना, इसमें सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ थ्योरी आती है, ये जो डेरिवेशन है ये भी उसी के अंदर कंसेप्ट बन जाता है, ठीक है, कंसेप्ट में बेसिकली सब कुछ आ जाता है। अच्छा, और न्यूमेरिकल कैसे किया जाए सर? न्यूमेरिकल का मैं स्पेशली आगे तरीका बताऊंगा, बट देखो यहाँ पर सॉल्ड एग्जांपल्स पैटर्न देखो, सॉल्ड एग्जांपल्स करते हैं, मतलब आपने पढ़ लिया, डेरिवेशन कर लिए, सॉल्ड एग्जांपल्स देखो, ठीक है, वो आपको थोड़ा ईजी थोड़ा हार्ड लग सकता है। उसके बाद में एक ही बार में ना सीधे जंप मत करो एक्सरसाइज में, या कोई भी क्वेश्चन बस ये पढ़ लिया हमने अब कोई भी क्वेश्चन कर लेंगे, ऐसा नहीं होता, ठीक है, इसमें स्टेप्स होते हैं। सॉल्ड एग्जाम्पल्स करो, थोड़े ईजी वाले क्वेश्चंस करो, फिर थोड़ा सा क्या करेंगे, लेवल बढ़ाएंगे, मतलब slowly increase your level, keep increasing your concept. जब आप कुछ इजी न्यूमेरिकल करोगे, कुछ न्यूमेरिकल ऐसे आएंगे जहां पर आपको डिफिकल्टी होगी, फिर आप जो उसको देखोगे, उसके आंसर सोल्यूशन को देखोगे तो आपको लगेगा हाँ ये एक और चीज़ थी जो हमने अब सीख ली है। फिर आप थोड़ा सा टफर में जाओगे, तो इस तरीके से क्या होगा कि आपका कंसेप्ट और बढ़ते जाएगा, एनहांस होते जाएगा, ठीक है। So that is really important. और ऐसे करते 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 आप जितने नंबर ऑफ न्यूमेरिकल्स करोगे, जितने अलग अलग वेराइटी न्यूमेरिकल्स करोगे, उतना आपका कंसेप्ट स्ट्रांग होता जाएगा। मतलब कभी आप ये नहीं कह सकते कि हाँ ये चैप्टर मेरा पक्का बन गया, हमेशा कुछ नए क्वेश्चन हो सकते हैं। तो आप जितना मैक्सिमम कर सकते हो उतना आपके लिए अच्छा होगा, खासकर जो बच्चे एंट्रेंस के लिए, जेईई के लिए जाना चाहते हैं या फिर नीट के लिए जाना चाहते हैं, जितना एग्जाम्पल्स अभी से करके रखोगे आपको उतना बर्डन बाद में कम होगा, बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। और क्या है sir, do not jump through chapters, ठीक है, गो इन ऑर्डर, ये भी बहुत ज़रूरी है। मतलब कोई बच्चा कुछ भी, हाँ मुझे ये टॉपिक पसंद, सीधा वहीं जंप कर लिया, ऐसे जंप नहीं करो, बहुत ऑर्डर तरीके से दिया हुआ है तो उसी तरीके से फॉलो करके जाओ, ठीक है। एंड क्या मतलब ये हिस्ट्री ऑब्वियसली कोई लैंग्वेज या कुछ नहीं है कि आप कहीं से भी पढ़ सकते हो, इसमें ऑर्डर बहुत ज़रूरी है। Always be ahead of school, now this is very very important thing कि आपको ना स्कूल से थोड़ा सा आगे रहना, मतलब स्कूल शुरू भी जब हो जाएगा ना तो आपके शुरू के तीन चार चैप्टर तो कम से कम हो जाने चाहिए, ठीक है। और जब भी जो भी चैप्टर चल रहा है ना उससे आप दो तीन चैप्टर अहेड रहो, ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है। इससे क्या फ़ायदे होते हैं मैं आपको आगे समझाऊंगा, ठीक है। This may help you clear your doubts, एक तो बात है, और क्या एडवांटेजेस है वो हम बताएंगे। मतलब जब आप मतलब नॉर्मली हम लोगों ने जो एक्सपीरियंस किया या जो दिक्कतें मैक्सिमम बच्चे फेस करते हैं वो क्या होता है, कि जब आप कोई चैप्टर कोई टॉपिक के बारे में बिल्कुल आइडिया नहीं है, ठीक है, सर्कुलर मोशन कोई भी टॉपिक के बारे में बिल्कुल आइडिया नहीं है, आप बैठे हो जाके ऐसे ही बस जाके लेक्चर में बैठ गए, क्या होगा कि अब टीचर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है PHYSICS के अंदर, ठीक है, टीचर का एक्सप्लेनेशन और वो सब चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। लेकिन मान लो कि आप आपके पास कोई बढ़िया टीचर नहीं है, या फिर समझो कि बढ़िया है भी, तब भी क्या हो रहा है कि आप बिल्कुल ज़ीरो आइडिया के साथ आए हो, बहुत गैप है टेंथ और इलेवेंथ की PHYSICS में, बहुत ज़मीन आसमान का गैप है, बहुत बड़ा जंप है, तो वो फिल करना आसान नहीं होता। तो आप ऐसे ही अगर जाके बैठोगे क्या होगा कि आप बहुत कोशिश कर रहे हो दिमाग से कि हाँ मैं समझूंगा, शुरू के दस मिनट बढ़िया से समझ में आए, उसके बाद के अब जो नेक्स्ट स्टेप्स आ रहे हैं, अगले अगले स्टेप्स, कहीं एक स्टेप में आप अटक गए, अब क्या होगा वहाँ से आपका है ना दिमाग है ना नेगेटिव होता जाएगा, आप फिर वहाँ पर अटक जाओगे और हो सकता है कि आप डाउट पूछो ना पूछो, लेकिन वहाँ से फिर आप क्या करोगे, मिस करने लगोगे और फिर दिमाग कहेगा यार छोड़ ये बाद में कर लेंगे, तो ऐसे करके आपका जो कंसेप्ट है वो छूटता जाएगा। लेकिन अगर कोई बच्चा पहले से पढ़ के गया है, ठीक है, भले उसको कुछ डाउट था या कुछ चीज़ें थी, पहले से पढ़ के गया, अब क्या होगा ना कि वो फटाफट पकड़ लेगा। ये बहुत ज़रूरी चीज़ होती है। कोई मतलब मैं नहीं मानता कि बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंस और सब चीज़ों का फ़र्क पड़ता है, ये जो प्रो वाली जो जो एबिलिटी होती है ना, ये बहुत काम करती है। तो ये बात दिमाग में फिट कर लो, ठीक है, कि थोड़ा सा एडवांस रहो थोड़ा सा, ओके। इसके बाद how to perform derivation, derivation कैसे परफॉर्म करना चाहिए सर? तो मैंने आपको वैसे बता दिया कि लिख के प्रैक्टिस करनी है, लिख के प्रैक्टिस करो, ठीक है। और क्या, derivation will help you in both concept clearance and numericals. ये आपको कंसेप्ट क्लियरेंस में भी हेल्प करेगा, न्यूमेरिकल्स में भी हेल्प करेगा। तो भले ही आपके वो एग्जाम के हिसाब से वैल्यूएटिव हो, वो आए ना आए वो अलग बात होती है, बट वो करने से आपका कंसेप्ट जो है वो क्लियर होगा, न्यूमेरिकल करने की एबिलिटी और बढ़ेगी, ठीक है। सो ये एक बहुत ज़रूरी, मतलब ऐसा काफ़ी बोर्ड्स में होता है कि डेरिवेशंस काफ़ी कम नंबर के लिए पूछे जाते हैं, बच्चे नहीं करते, वहीं पर मिस्टेक करते हैं, ठीक है। तो उसको आप एक्स्ट्रा टाइम निकाल कर वो चीज़ें करो। और क्या है sir, ten percent remember, ninety percent math steps. वही होता है डेरिवेशन कि पूरा हर एक स्टेप याद करना है ये सर नहीं, क्या होता है कि आपको एक एक पॉइंट पे कहीं कहीं पे आपको हिंट्स याद करनी होती है कि हाँ हमको शुरू कहाँ से करना है, इस फॉर्मूला को लेके स्टार्ट करना है, ठीक है, इस फॉर्मूला से, और फिर और एक फॉर्मूला है उसको हमको लिख, ये दो फॉर्मूला से स्टार्ट करना है, इसको मिलाते हुए जाना है और उसके बाद एक स्टेप आ जाएगा। अब उस स्टेप के बाद एक और नया कंसेप्ट लाना है, तो आपको याद कहाँ का रखना है, उस पहला स्टेप पे याद रखा आपने, फिर उसके बाद थोड़े मैथ्स लगा दिए, फिर यहाँ पर एक नया कॉन्सेप्ट लाया उसको याद रखा है, वहाँ पर लगा दिए, तो आपको क्या होगा, ये लिख के कर सकते कर सकते हो आप, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि आपका टेन परसेंट, मैंने क्यों बोला रिमेंबर करना है कि कुछ कुछ आपको चीज़ें जो लगानी है पहले स्टेप में या आठ पहले स्टेप में, सातवें स्टेप में, दसवें स्टेप में, जो जो नई नई चीज़ लानी है वो याद रखना है और वो लिख के ही प्रैक्टिस होगी, ठीक है। बाकी के जो मैथ्स का जो स्टेप्स है वो तो बस नॉर्मली उसको सिंप्लीफाई करते जाना वो होता है, ठीक है। और उसके बाद थिंकिंग इन रिवर्स डायरेक्शन, ये काफ़ी टाइम हेल्प करता है। जैसे कि समझो कोई बच्चा एग्जाम के टाइम पे फंस गया, उसको तो शुरू के स्टेप्स आ रहे थे, बीच में कहीं अटक गया, लास्ट का उसको पता है, तो अब क्या करता है वो, वो उल्टा भी थोड़ा, मतलब यहाँ तक तो कर लिया उसने, अब वो ये, ये लिख के और फिर यहाँ से उल्टा करना शुरू करता है, तो क्या होता है फिर वो एक जगह पे कोइंसाइड हो जाता है। ये भी चीज़ें काम करती है रिवर्स डायरेक्शन में, ठीक है। इसके बाद sometime you may think go by directional, ठीक है। तो आ, यहाँ पर उल्टा डायरेक्शन मैंने बताया वही बाय डायरेक्शनल वाला, मतलब इधर से भी किया और यहाँ से भी किया तो आ सकता है वो, मतलब जो पॉइंट अगर मिस हो रहा है तो अपने आप पता चल जाएगा। इसके बाद इसके बाद आ, अपना PHYSICS की जो सबसे बड़ी चीज़ है न्यूमेरिकल्स, ठीक है, जहाँ बच्चे जो है भागते हैं, मतलब काफ़ी बच्चे, ठीक है, तो वो कैसे किया जाए। Reading questions line by line, अच्छे से क्वेश्चंस को पढ़ो, पहले समझो उसको, ठीक है। आपने कई बार सुना होगा इस चीज़ को कि सवाल को सवाल में ही जवाब जो है वो आपको मिल सकता है। तो ध्यान से जब तक पढ़ोगे नहीं आप कुछ अच्छी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिस कर दोगे। क्या मिस कर दोगे सर? आ, देखो दो चीज़ें होती है क्वेश्चन का को पढ़ते पढ़ते जब आप line by line to line पढ़ रहे हो ना, तो उसको सोल्यूशन जो डेटा वाला पार्ट है गिवन वाले पार्ट में उतारते जाओ, ठीक है। आ, कुछ डेटा तो डायरेक्ट होते हैं, आपको यूनिट्स देख के पता चलेगा हाँ भाई इसका ये ये वैल्यू है या ये चीज़ दी है। इनडायरेक्ट वाले भी होते हैं, जैसे कि the an object which is stationary, मतलब वहां पर दिया है कि वो रेस्ट में है, u equal to zero, या brakes are applied finally comes to rest, मतलब v equal to zero. तो इनडायरेक्ट डेटा भी दिए होते हैं, वो आपको लिखना है। तो डेटा जो है क्वेश्चन को पढ़ के क्या दिया है उसको अच्छे से आप पहले पिक्चर में या गिवन पार्ट में आप उसको उतार लो। इसके बाद अगला स्टेप है क्या फाइंड करना है वो देख लो। अब जो है अब जो है, और ये सब चीजें आप सिंबल्स में लिखो, ऐसा नहीं कि initial velocity is equal to two metre per second, नहीं, u equal to two metre per second, उससे आपको फॉर्मूला क्लिक होगा, आपने जो पढ़ा है तो फॉर्मूला क्लिक हो जाएगा। ओके, अब क्या फाइंड करना है वो सब चीजें हमने समझ ली। आगे क्या होगा सर, तो अब आप अब आप सोचना करो, यहाँ भी उल्टी डायरेक्शन में सोचना पड़ेगा। मतलब क्या कि क्या फाइंड करना है वहां से सोचना शुरू करो, ऐसा नहीं कि क्या गिवन है उससे, क्या फाइंड करना है वहां से सोचो कि वो कौन से कौन से फॉर्मूला से आ सकता है, क्या क्या पॉसिबिलिटी है, हमको क्या दिया है। अब अब हम देखेंगे हमको क्या दिया है, डेटा क्या है, उस हिसाब से आप उसको करोगे। तो मतलब क्या फाइंड करना है वो जरूरी है। आपको दुनिया भर की चीज दी होगी, बट समझो जो फाइंड करना है वो एक ही स्टेप में आ रहा है, क्या जरूरत है हर चीज को यूज करने की, है ना। तो वो बहुत मतलब आपके लिए एक ही एक ही मेथड तो होता नहीं है, बहुत तरीके होते हैं, बहुत फॉर्मूलाज होते हैं। तो आपको क्या यूज करना है उसके हिसाब से चीज़ें, ठीक है, क्या निकालना है आपको उसके हिसाब से चीज़ें आपको आ, हो सकता है कि वो दो स्टेप में आ रहा है, आप क्यों दस स्टेप करोगे, है कि नहीं।
इसके बाद में कन्वर्जेंस, मतलब आपने ये पता कर लिया कि क्या फॉर्मूला यूज करना है, वो आपको पता चल गया है। अब डायरेक्टली मत पुट कर देना भाई, जो गिवन वाला पार्ट है क्या सब एसआई सिस्टम में है, क्या सब एक ही सिस्टम में है, तो नहीं है तो कन्वर्जन करनी पड़ेगी। एमएम में है तो मीटर में कर लिया, ठीक है, किलो ओम में है तो ओम में कर लिया। कन्वर्जन, कैलकुलेशन से पहले कन्वर्जन, नहीं तो मिस्टेक हो जाएगा, ठीक है। कन्वर्जन एंड फाइनली कैलकुलेशन, यहाँ पर भाई मैथ्स लगेगा, नॉर्मल कैलकुलेट करना है, सब चीज़ें पता चल गई, बस आपको डाल के उसको सॉल्व करना है, ठीक है। सो बाय this भाई आपका न्यूमेरिकल्स हो सकता है, बट ये सिर्फ ये बताने से काम नहीं होगा, ये सब सिर्फ मैंने बोल दिया, आपने सुन लिया, आपने याद कर लिया, इससे नहीं होगा। आपको प्रैक्टिस करनी होगी, चाहे हम डेरिवेशन की बात करें, न्यूमेरिकल्स की बात करें, जितने मैक्सिमम न्यूमेरिकल्स आप हो सकता है प्रैक्टिस करो। जितना प्रैक्टिस करोगे, जितनी वैरायटी को झेल लोगे, एग्जाम के टाइम पे उतना आसान हो जाएगा, ठीक है। और डेफिनेटली ये जब आप करते रहोगे ना तो एक ऐसा पॉइंट आएगा जब आपको लगेगा यार मजा आ रहा है सिंपली, ठीक है। और मोर प्रो टिप्स, थोड़े से और एडवांस टिप्स बताता हूँ आपको जो आपको ख्याल रखने हैं। मेमोराइज बेसिक कॉन्स्टेंट्स, है ना, कि जी की स्मॉल जी की वैल्यू है आपका 9.8 फॉर अर्थ, ठीक है। इसके बाद मून का होता है वन एट्थ, है ना, तो basic sorry one six as that of earth, तो ये बेसिक चीज़ें। कैपिटल जी की value six point six seven ten raise to minus eleven, ठीक है, एवोगैड्रो कांस्टेंट की वैल्यू, प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू, ये सब याद कर लो। बेसिक जो है वो बेसिक कांस्टेंट को याद कर लो, बेसिक इक्वेशन को याद कर लो। हाँ भाई, काइनेमेटिकल इक्वेशन क्या है, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या है, फोर्स का फॉर्मूला क्या है, ये सब चीजें बेसिक इक्वेशन याद कर लो। और क्या, study the derivation of basic equations, है ना, कि भाई law of conservation of momentum का हमने करा हुआ है, है ना, नाइन्थ में करा हुआ है, वो याद कर लो। उसके अलावा जैसे force is equal to mass into acceleration कहाँ से आया, वो याद कर लो, है ना। काइनेमेटिकल इक्वेशन कैसे आया, वो डेरिवेशन, वो याद कर लो। याद कर लो मतलब पढ़ना नहीं है, लिख के जैसे आपका प्रैक्टिस है बहुत बढ़िया है, ठीक है। इसके बाद में read the topic before lecture, मैंने वो बता दिया आपको, लेक्चर से पहले आप उसको पढ़ के जाओ, आपको बहुत मतलब किसी नॉर्मल बच्चे जो नहीं पढ़ गया है उसके कंपैरिजन में आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। इसके बाद लोग ये सोचते हैं कि भाई ये तो PHYSICS में स्कॉलर है, नहीं, उसने पहले से प्रिपरेशन करा हुआ है, ठीक है, या पहले से उसने वो सब चीज़ें फॉलो कर लिया, अब उसको ईजीली पढ़ता है, आपको भी हो सकता है। Okay, pay attention during class, ये वाली चीज़ ना बच्चे अपनी उम्र में जनरली समझते नहीं है, लेकिन अगर आप चाहते हो जेन्युइनली कुछ चेंजेस करना तो ये बहुत ज़रूरी है कि क्लास में, ठीक है, जब ये लेक्चर हो एटलीस्ट, ठीक है, अब जो आपका शुरुआत इलेवेंथ है तो not only PHYSICS, बाकी में भी मैं, मैं, मैं ये चीज़ कहना चाहूँगा कि आ, आपको बहुत ज़रूरी है कि जब लेक्चर्स हो रहे हैं ना, बच्चे गलती करते हैं, मतलब उस टाइम पे नोट कर रहे हैं, है ना, ताकि थोड़ा टाइम टाइम मिलेगा हम बकवास कर लेंगे, तो वो नहीं करो। जब टीचर समझा रहा है तो एकदम ध्यान से देखो, कोई दिक्कत है तो डाउट पूछो यार, ऑफ कोर्स, ठीक है, कोई गधा समझे तो समझने दो, ठीक है, आप अपनी चीज़ें क्लियर करो। और अटेंशन देना बहुत ज़रूरी है, नेवर मिस एनी लेक्चर।
मतलब होता है ना कि हाँ हम कोई भी टेंथ तक तो चला है कि हम कभी छुट्टी मार लिए, कभी एबसेंट हो गए, कोई दिक्कत नहीं, बाद में समझ लेंगे। यहाँ पर ऐसी गलती भूल के भी मत करना, मतलब जितना हो सकता है, बहुत बहुत जेन्युइन हो गया अलग बात है, ठीक है, लेकिन वहाँ पर भी आपको चीज़ें फिर खुद समझनी होंगी, दोस्तों से हेल्प लेना पड़ेगा। लेकिन इसमें नॉर्मली अब लेक्चर ऐसे ही बिना मतलब मिस मत करो, ठीक है, क्योंकि वो जो चीज़ है वही आपके काम आएगी बहुत इंपॉर्टेंटली। और जब टीचर समझा रहा है उस टाइम पे लिखो नहीं, उस टाइम पे पहले सुनो समझो, दो काम एक साथ अच्छे से नहीं हो सकते, ठीक है, बाद में नोट कर लिया करो, वो नहीं भी किया बाद में हो जाएगा यार, लेकिन समझना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद review your notes at home, solve practice questions. तो आपको क्या करना है, नोट्स जो भी आपने टीचर ने समझाया लिखाया, जो भी आपने लिखा हुआ है, तो उसको घर पे जाके पलट के देख लो एक बार, ठीक है, बहुत जल्दी, मतलब उससे क्या होगा, बहुत दिमाग में तेजी से जाता है। और मैंने जो बताया प्रैक्टिस जितने हो सकते हो उतने क्वेश्चंस को, न्यूमेरिकल्स को प्रैक्टिस करो, that is most important. Sometime friends can help in few concepts, मतलब टीचर्स, आपकी कोचिंग के टीचर्स, ठीक है, ऑब्वियसली वीडियोस तो हेल्प करते ही हैं, ठीक है। इसके बाद आपके फ्रेंड्स भी काफ़ी काम आ सकते हैं। कभी कोई कंसेप्ट आपको नहीं समझ में आया, पूछ लिया, वो बता दिया, कोई कंसेप्ट उसको नहीं आया, आप बता दिए, तो ऐसा वाला जो चीज़ है वो भी बहुत हेल्प करता है। मानिए मेरी बात, मैंने भी किया हुआ है ऐसा, ठीक है, मतलब मुझे भी दोस्तों ने हेल्प किया, और बहुत सारी बातें जो शायद टीचर से ना समझ में आए वो दोस्त से समझ में आ जाती है, ये भी एक फैक्ट है, ठीक है। ऐसे करके आपको धीरे धीरे जो उसमें आप डूबते जाओगे, मैं आपको बता रहा हूँ PHYSICS के अंदर क्या होगा। Okay, practicals can also be helpful, practical जो आप करते हो वो भी थोड़ा ध्यान से करो, बहुत सारी बातें वहाँ से भी समझ में आती है। Now give always always give your hundred percent in class, test and weekly exams. जो आप टेस्ट आपका होता है, जो आप एग्जाम्स कंडक्ट uh, होते हैं, वीकली एग्जाम्स, मंथली एग्जाम जो भी होते हैं स्कूल में, CLASSES में, वो आपको अच्छे से ध्यान से, ऐसा नहीं कि बस ये तो कुछ उसका कुछ वैल्यू नहीं है तो हम ऐसे ही कर देंगे, उससे ही आपका प्रिपरेशन होगा। जैसे कल एक कोई टेस्ट है बीस नंबर का है या दस नंबर का है, उसका तैयारी आप कर रहे हो तो एग्जाम के लिए अलग से क्या तैयारी करनी है, ठीक है, तो आपको अपने आप को टेस्ट करने का मौका मिलेगा। ओके, तो और और एक, एक और बात मैं आपको कहना चाहूँगा, देखो ये हो सकता है काफ़ी बच्चों के साथ में कि अगर आपने थोड़ा यहाँ पर गड़बड़ी कर दिया तो इलेवेंथ के पहले एग्जाम में थोड़ा नंबर कम आ जाए, तो उससे पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, उसको इंप्रूव करने की जरूरत है। हो सकता है, बोल रहा हूँ, अगर आपने यहाँ पर कुछ मिस्टेक कर दी, अगर आपने प्रो लर्नर की तरह अभी पढ़ लिया तब तो मज़ा आ जाएगा भाई, ठीक है। जो भी बच्चे हैं जिनको मैं मतलब कहना चाहूँगा, जो इलेवेंथ साइंस के बच्चे हैं, कि शुरू के जो चैप्टर्स हैं like physical world, units measurement, Motion in straight line, motion in plane, Newton's अपना laws of motion, work energy, ये सारे चैप्टर, इतने चैप्टर्स आपके बने हुए हैं। मैंने मतलब चैनल पर डाला हुआ है, फुल चैप्टर का वीडियो है। तो आप जो भी चैप्टर है नाम डालो, आगे फुल चैप्टर EDUMANTRA डाल दो, आपको मिल जाएगा। और आप अभी से प्रिपेयर करना शुरू करो गाइस, ठीक है, that is most important. कम से कम वर्क एनर्जी तक पहुंचो, ठीक है, आगे और वीडियोस बनती जा रही है। Okay, then my journey to physics. अब मैं अपनी बात बताता हूँ, क्या मैं पहले से मुझे बहुत आता है क्या PHYSICS? नहीं। तो मैं आपको बता दूं कि हाँ, मैंने मास्टर्स किया है PHYSICS में, ठीक है, लेकिन जब मैं भी इलेवेंथ में आया था, मुझे भी इतना पसंद नहीं था टेंथ तक। इलेवेंथ में आया, बट टेंथ तक की PHYSICS आपको पता है कि भाई चल जाता है, कुछ दिमाग लगाओ थोड़ा सा तो कर सकते हैं हम, तो नंबर मिल जाता है। बट इलेवेंथ में आया, यही सब गलती की भाई शुरू से उतना ध्यान नहीं दिया, पढ़ा नहीं। तो क्या हुआ कि भाई पहले पहले एग्जाम में एकदम बाउंड्री लाइन पे पास हुआ मैं, ठीक है। तो ऐसा लगा यार अब तो गए इस सब्जेक्ट में, मतलब गलती कर दी साइंस लेके। लेकिन दोस्तों ये बात थी कि उसके बाद जो है गलती करते हैं तो इसका ये मतलब नहीं होता कि हम सुधार नहीं सकते हैं। इम्प्रूवमेंट करी, ठीक है, काम किया उसके ऊपर, टाइम डाला उसके अंदर, और चीज़ें जो है वो इम्प्रूव होती गई, सुधरती गई। और एक टाइम पे जहाँ मैं PHYSICS से डरता था, मुझे लगता था कि मैं मेरे से मेरे बस की बात नहीं है, उसके बाद ये लगा कि यार ये तो बहुत इंटेलिजेंट सब्जेक्ट है, बहुत मज़ेदार है। अगर ये हमको आता है ना सच मायने में PHYSICS अगर आपको आता है तो आप बहुत इंटेलिजेंट हो, ठीक है। मतलब आपको नॉर्मल दुनिया जो है ना वो आप उसका हर टाइप का हर चीज़ का रीजनिंग आपके पास आ जाता है, ठीक है। तो ये एक ज़बरदस्त चीज़ है यहाँ पर, ओके। इसके लिए जो साइंटिस्ट होते हैं, जो लोग PHYSICS में होते हैं एक्सपर्ट्स, उनका थोड़ा सा अलग ही साइंटिफिक अप्रोच होता है, ओके। आ, तो यहाँ पर आपको ये बात समझनी है, मतलब मेरे साथ भी वही हुआ कि मैंने इम्प्रूव करा और फिर एक टाइम पे आ गया कि भाई अब तो भाई ये सब्जेक्ट से ही आगे बढ़ना है, ऐसा हो गया। सो, अब यहाँ पर अगर if you want to fall in love with physics, कुछ बातें हैं, make it interesting. Sir interest ही नहीं आता कैसे होगा? तो इंटरेस्ट जगाना पड़ेगा, कैसे? टाइम देना पड़ेगा उसको, है ना। अपना मैक्सिमम टाइम जो है उसमें डालोगे तो अपने आप आउटपुट आएगा, ठीक है। अब क्या होगा सर, होप करेंगे कि हाँ सर ये ये क्वेश्चन आएगा, ये कंसेप्ट हमको करने आएगा, फिर हम ट्राई करेंगे और फिर क्या होगा, फिर हम फेल हो जाएंगे। तो इसका ये मतलब नहीं कि वहाँ पर ख़त्म करना है, फिर कोशिश करनी है, है ना। और ये चीज़ करते रहनी है लगातार, और एक पॉइंट आएगा जब आपको चीज़ें जो है ना पॉजिटिव दिखने लगेंगी, ठीक है। तो वो उसके लिए टाइम लग सकता है, ओके। और इसके बाद क्या है सर, आ, यस, अब यहाँ पर एक बात बताइए कि आप आपको फील होगा वही जो मैंने बताया कि आपको होपलेस जैसा फील होगा कभी कभी कि यार नहीं हो रहा है। लेकिन ये सोचो कि जो discovery of electric bulb Thomas Edison, तो उस टाइम पे कितनी बार कितनी बार फेल हुए थे वो वो होगा वो चीज़, लेकिन एक टाइम आएगा ना जब आपको अंदर से खुशी लगने लगेगी, अंदर से अपने आप में हंसी आएगी, वाह ये आ गया, ठीक है। तो वो आपको टाइम आएगा उस चीज़ के लिए, खासकर जो बच्चे अभी तक बहुत डरते हैं इस सब्जेक्ट से, ठीक है। प्यार होगा लेकिन आपको समय देना पड़ेगा। इसके बाद सो गाइस इसी के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं एंड उम्मीद है कि आपको जो बातें मैंने बताई है वो दिमाग में रहेंगी। चाहिए तो एक बार और रिपीट करके देख लेना आप, ठीक है। और जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो आप नोट करके कहीं पे आप रखो तो भी अच्छी बात है, जिससे आप जो है देखो अब भाग तो नहीं सकते, स्पेशली जो जो बच्चे साइंस में आ गए भाई PHYSICS तो है ही, PHYSICS केमिस्ट्री तो है ही, कहाँ जाना है। तो आपको बहुत ज़रूरी है, जो बच्चे जो मैथ्स नहीं ले रहे हैं, बायो में जा रहे हैं बैकग्राउंड में, तो आपको एंट्रेंस तो करना है ना, तो ये सब चीज़ें तो करनी है। तो यहाँ पर ज़रूरी होगा कि आप इन बातों का ख्याल रखो और अच्छे से इसको फॉलो करो, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करके बताना, जिससे मुझे भी पता चले, और कमेंट करके बताना कि आपको क्या डिफ़िकल्टी आती है, ठीक है, क्या प्रॉब्लम्स आती है, कैसे क्या उसका सोल्यूशन मिला, ठीक है, सब चीज़ें बताना guys. Thank you, thank you for watching, see you again, bye bye.